हेलो फ्रेंड्स जैसा कि हमने बोला था हम आपके लिए लेके आए हैं फ्री ओनलाइन टेस्स सिरीज जो हमारा जो पहला लेक्षर था साइक्याट्रिक का उस पर ये वेस्ट है उम्मीद करता हूं आप सभी इस टेस्ट में ओनेस्टली के साथ अपना सेल्फ इवालुएशन क इसको हम सुरू करते हैं उससे पहले मैं आपको बता दू कि अपने जो भी आंसर्स हैं वो हमारे कमेंट बॉक्स में डाल दीजिए थाकि हम सभी को एनलिस्ट कर सके आपका नोलेज आप खुद एवालुएट कीजिएगा हम केवल टॉप थ्री स्टुडेंट्स को ही इसमें एनलिस्ट करेंगे और यह टाइम रहेगा अगला दो दिन दो दिन तग आप इस पर कमेंट कर सकते हैं तीसरे दिन जो वीडियो आएगा उस पर हम इनके आंसर्स के साथ जो टॉप थ्री स्टुडेंट्स होंगे उनके नाम डालेंगे ठीक है फ्रेंड्स यह हमारा इंट्र प्रेंट्री नर्सिंग एक्षन फोर साइक्यार्ट्री नर्स वैंसी फाइंट्स तैट बाइपॉलर डिसोर्डर पैसेंट इस मेंकिंग एक्सेसिव कॉंटेक्ट विद हर ठीक है आप इसको समझ येगा मैं केवाल इसको रीडाउट करूंगा एक्स्पीनेशन हमां अगले वीडियो में देंगे इसमें पहला हाइड हरसेल्फ इन रूम भी है इन्वाल्व विद हिम थर्ड है मैक्शॉर एन्वारमेंट इस फ्री फ्रॉम डेंजर और चोथा है रिस्ट्रेंड दा पैसेंट के फ्रेंड्स स्टडी कीजिए अपने टोपिक्स पे और इसको अच्छ करने से पहले आप अनेस्ट ली के साथ लिखिएगा ठीक है इससे अगला हम चलते हैं इन अबलीटी तो एंजोई प्रीवियसली एंजोएबल एक्टिविटी इज फर्स्ट ऑप्शन एंबी टेंडेंसी सेकेंड वन एंबी वेलेंसी थर्ड वन एन हैड़निया फॉर्थ व इस वह जो पहला वी डियो उसमें लिखा हुआ है आपको यह क्षिच्छन बता देता हूं थीन वर पुछा गया है एक्टाम में और आपको देखना है जो मेरे नोट्स है इसको study किया हो पहला जो पहला लेक्चर उसी में ये पहली 5 मिनट में ही लिखा हो है तो इसमें सबसे पहला है delusion of reference, second है psychomotor retardation, third है hyperactivity and last one है depression best answer को choose कीजिएगा और answer comment box में लिखिएगा agla question, what is most important for the nurse when new psychiatry patient is assigned first close observation and restraint application, second one collection of history of patient from family third one making medial diagnosis and implement plan, fourth one sharing personal view regarding disease condition friends, ये priority and important topic है जिसमें से question इसाप से आते हैं, आपको तयार करना इसको okay, तो best answer इसमें से choose कीजिएगा, answer explanation हम अगले वीडियो में देंगे which one will not have poor prognosis of psychiatric illness first one, orphan child second, divorced woman third, married man fourth, widow, lady okay, ये question इसके related भी मैंने मेरे first lecture में बता है, उम्मीद करता हूँ, आपने सब ने उसको देखा है, answer सही करेंगे, जहां तक मुझे उम्मीद है, इसमें गलती नहीं करेंगे आप okay friends, john rel, q the term, obviously ये तो आप कोई गलत नहीं करने वाला है, john rel ने कौन सा term दिया था, first psychology, second one, mental health, third one, psychiatry, fourth one, psycho analysis, okay, ये भी मैंने बताया है, introduction के timing, ये question जो आ रहे है, obviously friends, two question मैंने ऐसे रखा है, थोड़ा आपको केवल मुझे पर depend होने की ही नहीं, कि भी coaching में भी सारे चीज़े नहीं बता जाती, ये खुद आपको भी study करना पड़ता है, उसी ही साब से मैंने दो question डालें, और obviously ऐ first psychiatry nursing textbook was written by, question है, first psychiatry nursing textbook was written by, Dorothea Dix, Harriet Bailey, Hildegard Peplu, and Linda Richards, find it out, write in comment box, the right answer, next question, this is also different, psychodrama was introduced by, option A, Jacob Monero, B, Joseph Pratt, C, Joseph Wolpe, and D, Maxwell Jones, जो भी रही answer लिखेगा, उनको हमें अनलिस्ट करेंगे, friends, एक चीज़ और मैंने में क्विश्चन नहीं लिखा हुआ है, आप सब को serial wise समझ के चलिएगा, 1, 2, 3, ये 10th नमबर का question है, इसी साब से आपको लिखना है, पहला 1 के आगे, A, 2nd के जो भी answer होगा, correct answer, this is for example, okay, friends, अगले दो दिन के बाद हम इसी वीडियो पर वापस एक explanation के साथ वीडियो बनाएंगे, और उसमें जो top 3 students होंगे, उनका नाम लिखेंगे, thank you, और हाँ, यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, तो, please like, comment, share, and subscribe my video, thank you.